नमस्ते, केम छो and welcome back to the series of confusing words and I am Khushali. So in today's video we will discuss these two confusing words which are AID aid versus AIDE aide. तो देखेंगे कि इनके मीनिंग्स क्या होते हैं, इनको यूज़ किस तरह से किया जाता है। इसके अलावा आपके लिए कुछ सेल्फ असेसमेंट के लिए क्वेश्चंस भी मैंने लास्ट में पुट किए हैं। सो, जो भी स्टूडेंट्स यहाँ पर नए हैं उनको बता देती हूँ कि Confusing Words की जो सीरीज़ है इसमें मैं आपके लिए डेली मॉर्निंग 10 ए एम एक नए वीडियो के साथ आती हूँ। सो, अभी तक मैंने जितने भी videos क्रिएट कर रखे हैं उसकी लिंक आपको नीचे description box and comment box में मिल जाएगी, तो वहाँ पर जाके आप Confusing Words के सारे videos को देख सकते हो। So let's start with today's video. तो पहले एक बार मीनिंग्स को समझ लेते हैं, उसके बाद में एग्जाम्पल्स के ऊपर चलते हैं। So the first word is A I D aid, जिसका मतलब होता है हेल्प और असिस्टेंस। यानी जब हम किसी से मदद लेते हैं या मदद मांगते हैं उसके लिए हम ए I D aid का यूज़ करेंगे। लेकिन अगर बात करें A I D E aid की, तो इसका मतलब होता है हेल्पर और असिस्टेंट। यानी कि जो कोई भी हमारे अंडर पे वर्क कर रहा है, हमारा हेल्पर, उस पर्सन के लिए हम एड वर्ड का यूज़ करते हैं। यानी देखा जाए तो ये जो एड है ये एक पर्सन होगा। ओके, तो हमारे असिस्टेंट को हम एड कह सकते हैं। लेकिन अगर हमारे असिस्टेंट से हम कुछ हेल्प ले रहे हैं तो उस हेल्प वर्ड के लिए हम एड का यूज़ करेंगे। सो आई होप थोड़ा बहुत समझ में आया होगा। अब हम एग्जाम्पल्स देखेंगे, यानी सब कुछ क्लियर हो जाएगा। So the first word is A I D aid, जिसका मतलब होता है हेल्प और असिस्टेंट, या तो मदद या तो सहायता, राइट। एग्जाम्पल्स देखते हैं। He went to France to seek aid of King Louis. वो फ्रांस गया किंग लुइस की मदद मांगने के लिए, राइट। तो किसके लिए? सहायता मांगने के लिए या मदद मांगने के लिए। तो यहाँ पर एड का यूज़ हुआ है मदद या तो सहायता वर्ड को रिप्रेजेंट करने के लिए। Another example, I took a sleeping aid last night, यानी कि मैंने कल रात सोने के लिए सहायता ली। यानी हो सकता है कि उन्होंने सोने के लिए जो नींद की गोली होती है वो ली होगी, राइट। यानी सिंपली सोने के लिए उन्होंने किसी की सहायता ली है, किसी वस्तु की या किसी पर्सन की सहायता ली होगी। तो यानी एड का मतलब यहाँ पर हो रहा है सहायता। Another example, they were sent to aid the survivors of the battle, यानी युद्ध में बचे हुए लोगों की मदद करने के लिए उनको वहाँ पर भेजा गया, यानी कि सहायता करने के लिए उनको वहाँ पर भेजा गया। यानी यहाँ पर भी एड का मतलब हो रहा है मदद या तो सहायता। ओके, अब देखते हैं A I D E aid के एग्जाम्पल्स। सो एड का मतलब होता है हेल्पर और असिस्टेंट, यानी कि हिंदी में बोल सकते हैं मददनीश या तो सहयोगी। एग्जाम्पल्स देखते हैं। Would you be an aid to me during this project, क्या आप इस प्रोजेक्ट के दौरान मेरे सहयोगी बनोगे? ओके, तो यहाँ पर एड का मतलब हो रहा है सहयोगी या तो मददनीश। Next example, I am thinking about hiring an aide, मैं सोच रहा हूँ एक मददनिश को या एक सहयोगी को काम पर रखने के बारे में, राइट। तो यहाँ पर भी एन एड का मतलब हो रहा है सहयोगी को। अब देखिए यहाँ पर एन एड की जगह पर आप असिस्टेंट वर्ड को पुट कर कर देखिए, right. I am thinking about hiring an assistant. तो देखिए यहाँ पर असिस्टेंट रखोगे तो तुरंत आपको पता चल जाएगा कि ये सेंटेंस करेक्ट है। यहाँ पर भी देखिए, he was a lab aide that cleaned up the lab, यानी वो एक लैब मददनिश था जिन्होंने लैब को क्लीन किया, राइट। तो यहाँ पर भी देखिए एड की जगह पर असिस्टेंट को पुट करके देख लेते हैं। He was a lab assistant that cleaned up the lab, right. तो यहाँ पर तुरंत आपको पता चल जाएगा कि ये सेंटेंस करेक्ट है। सो आई होप सब कुछ अच्छे से समझ में आया होगा। ए I D aid का मतलब होता है हेल्प, सहयोग लेना, मदद लेना, और A I D E aide का मतलब होता है हेल्पर या तो असिस्टेंट, जो कि हम एक पर्सन के बारे में बात कर रहे होते हैं। सो, यहाँ पर आपके सेल्फ असेसमेंट के लिए कुछ क्वेश्चंस मैंने पुट किए हैं, तो कोशिश कीजिएगा इनको खुद से सॉल्व करने की, और आपके आंसर्स क्या है मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। So would you aid me by liking and sharing this video? क्या आप मेरी सहायता करेंगे इस वीडियो को लाइक करके एंड शेयर करके? So please do like and share this video and comments करके ज़रूर बताइएगा कि आज का वीडियो कैसा लगा है। सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन पे भी क्लिक ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलता है दोस्तों नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.